योगी सरकार में दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री हमारे साथ मौजूद है बात करने के लिए। सर, आज आप बस्ती में पहुंचे थे, अधिकारियों के साथ आपने बैठक की है, किस तरीके से मजदूरों के उत्थान के लिए आपका विभाग काम कर रहा है?
मेरा विभाग जिस दिन से मैं बना हूं उससे पहले से काम तो विभाग कर ही रहा था, लेकिन पहले ऐसी व्यवस्था नहीं थी। आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में 2017 में सरकार बनी, 18 में मैं बना। 18 से लगातार मैं 5 लाख किलोमीटर संपूर्ण उत्तर प्रदेश में भ्रमण किया है और उसमें भ्रमण करके जब मैं बना था तो 800 करोड़ हमारे पास संस्था के पास थे। आज हमने 10,000 करोड़ रुपया खर्च कर दिया, 12,000 करोड़ रुपया हमारे पास जमा है। जैसे अटल आवास बनाए हमने, भरण पोषण से लेके मजदूरों के शादी विवाह से लेके सारे समुचित व्यवस्था उनकी की है आदरणीय योगी जी के नेतृत्व में, जिससे कि हमारी सरकार पुनः 37 साल बाद बनी है, क्योंकि मजदूर जो है पूरी तरह से हमको वोट देने गया। तो इस कारण हमारी सरकार जो बनी है इसी कारण बनी है कि सब लोगों ने हमको वोट दिया। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास जीतने का हमने भरसक प्रयास किया।
बेरोजगारी पे क्या कहेंगे आप? एक बड़ा तबका बेरोजगार है आज की तारीख में, विपक्ष भी इसको लेकर लगातार मुद्दा उठाता है संसद में, और लगभग 40% से अधिक बेरोजगारी है, और जो ये आंकड़े हैं वो इस सरकार में ये बेरोजगारी के आंकड़े बढ़े भी।
देखिए, पॉपुलेशन बढ़ाओगे बेरोजगारी बढ़ेगी। पॉपुलेशन की दृष्टि से सरकारी रोजगार केवल भारत में 18 करोड़ हैं सरकारी रोजगार, और 42 करोड़ फैक्ट्रियों में, और इनमें कुल मिला के 18 और 42 कितने हुए, 60 करोड़ लोगों को। बाकी हमने स्वयं सेवा करके, जैसे अटल आवास बन गया तो 100 परिवारों को, 200 परिवारों को वहां भजन भोजन की व्यवस्था हो गई। कोई काम करेंगे वो स्वरोजगार योजना के अंतर्गत उनको धन भी दे रहे हैं, 10,000 से 1 लाख तक दे रहे हैं। सबको नौकरी कभी नहीं दे पाएंगे। आप ये सोचो सबको नौकरी मिल जाए संभव नहीं हो सकता।
लेकिन जिसने वोट दिया है वो तो अधिकार है उसका ना आपसे नौकरी मांगने का, या उसको कोई असुविधा होती तो उसके लिए तो वो सरकार से ही तो अपील करेगा।
बिल्कुल सही बात है, लेकिन आप ये बताइए, मैं आपके माध्यम से पूछना चाहता हूँ, आपके परिवार में 10 लोगों की रहने की जगह और 18 लोग आ जाएं तो कैसे काम चलेगा? नहीं चलेगा ना। ये हिंदुस्तान धर्मशाला तो है नहीं, बाहर से, बंगाल से या कहीं से, पाकिस्तान से कोई भाग के और इस धर्मशाला में आके बच जाए।
ऐसे लोगों का वोट क्यों लेते हैं?
हम तो नहीं लेते ऐसे लोगों को, हमने कभी मांगा ही नहीं ऐसे लोगों को वोट, कभी नहीं मांगा। और मैं तो इस बात को कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से, हमने तो बंगाल में भी कहा है कि ये देखिए, शेख हसीना के अंग वस्त्रों को जो दिखाया जा रहा था वो दैत्यों को वंशज ही दिखा सकते हैं, आम आदमी नहीं दिखा सकता। तो इसलिए मैंने कल भी अयोध्या में यही कहा है तो वो दैत्यों के वंशज हैं जो ऐसा काम कर रहे हैं कि शेख हसीना किसी की दादी होगी, किसी की नानी होगी, किसी की माँ होगी, किसी की बहन होगी, किसी की चाची होगी, किसी न किसी की बहन बेटी तो होगी ना। क्या अपनी बहन बेटी का अंग वस्त्र दिखाएंगे आप?
ऐसा नुमाइश होता है क्या? अंग वस्त्र महिला
बंगाल के उन उपद्रवियों से आप हिंदुस्तान के मुसलमानों की,
नहीं, मैं किसी की, मैं इस बात की तुलना नहीं कर रहा, मैं ना मुसलमान की तुलना कर रहा। हिंदुस्तान के मुसलमान तो सबसे पहले वो हिंदू थे। देखिए 4200 साल पहले यहूदी पंथ बना, यह आपको जानकारी है, और 3200 साल पहले जैन पंथ बना, 2800 साल पहले बुद्धिस्ट पंथ बना, 2200 साल पहले क्रिश्चियन पंथ बना, 1450 साल पहले इस्लाम बना, 353 साल पहले खालसा पंथ बना। इसलिए आप ये कहना चाहिए सब सनातन में से माइग्रेट हुए, भटके हुए हैं, भटके हुए लोग हैं, और भटके हुए लोग जल्दी से कामयाबी हासिल नहीं करते। जैसे आपने देखा तख्ता पलट हो गया, हिंदुस्तान में कभी नहीं हो सकता ऐसा, ऐसा संभावना नहीं है कि ये हिंदुस्तान है जहां हिंदू मेजोरिटी में है वहां ऐसा कभी नहीं हो सकता। आप इलेक्शन कमीशन के आप उठा के देख लीजिए, सेंसिटिव बूथ वही है हिंदुस्तान में, वही सेंसिटिव बूथ है जहां मुस्लिम है, और हिंदू जहां है वहां सेंसिटिव बूथ नहीं। अभी ये आप उठा के देख लीजिए।
आपकी पार्टी को यही तो खतरा है कि मुस्लिम आबादी बहुत तेजी से बढ़ रही है,
नहीं तो क्यों बढ़ेगी, क्यों बढ़ेगी? मैं आपसे कह रहा ये हिंदुस्तान कोई धर्मशाला है कि सराय? अरे भाई क्यों बढ़ेगी? जब चाइना ने रोकी, अब हम भी पॉपुलेशन रोकना चाहते हैं, क्योंकि इसके आगे क्या होगा, जमीन कहाँ से आएगी, कहाँ से घर आएंगे, कहाँ से व्यवस्था बनेगी? नहीं बढ़नी चाहिए।
तो जनसंख्या नियंत्रण कानून क्यों नहीं सरकार?
बिल्कुल लाएंगे, बिल्कुल लाएंगे, जनसंख्या नियंत्रण कानून आएगा, आप चिंता मत करिए, देखते रहिए, जल्दी आने वाला है। तो इसलिए ऐसी स्थिति में, क्योंकि ये देश सुचारू रूप से चले, ये हमारी भावना और संभावना रहती है। और हम सबके साथ, हमने 3,32,000 कन्याओं को विवाह किया अपने विभाग से, 65,000 मुस्लिम कन्याएं, हमने कोई भेदभाव नहीं किया। लेकिन आप ये कहो कि बंगाल की और पाकिस्तान की और सब जगह से यहाँ आ जाए और कल सब उनका भी विवाह करना तो आपके लिए आटा पूरा नहीं होगा। तो इसलिए ये सारी व्यवस्थाएं हमको बनानी पड़ती हैं सरकार चलाने के लिए। तो रोजगार की, स्वरोजगार के अंतर्गत हम सबको व्यवस्था दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश का श्रमिक जो पहले दौड़ के जाता था अब नहीं जा रहा। आप देखिए पहले जैसी स्थिति नहीं है। और हम खेत खलियान से लेके सबका लिविंग स्टैंडर्ड अप कर रहे हैं और सबके लिए काम कर रहे हैं, कोई व्यक्तिगत या किसी एक समाज के लिए नहीं कर रहे।
जितने मजदूर कोरोना काल में आए थे उससे लगभग 1.5 गुना मजदूर अब यहाँ से बाहर नौकरी की तलाश,
नहीं नहीं नहीं, तो इसका मतलब आपको फिर जानकारी नहीं, 1.5 गुना मजदूर नहीं गए, मुश्किल से मुश्किल से 30% गए। आप जरा सरकारी आंकड़ा उठा के ले लीजिए। हमने इजराइल में अभी 1.5 लाख तनख्वाह देने के लिए मांगे थे मजदूर, बड़ी मुश्किल से 1 लाख मजदूर बड़ी मुश्किल से पूरे हिंदुस्तान से गया है, पूरे हिंदुस्तान से गया है। बड़े 1.5 लाख तनख्वाह बहुत होती है। तो इसलिए अब आपको इसका मतलब जानकारी नहीं है,
क्या मजदूर जाना नहीं चाह रहे हैं?
इसलिए नहीं गए कि अब यहाँ सब देश में आदरणीय मोदी जी की सरकार है, फ्री ऑफ कॉस्ट राशन मिल रहा है, व्यवस्थाएं सारी चुस्त और दुरुस्त है, बढ़िया व्यवस्था है।
क्या हिंदुत्व राष्ट्र अब देश की मांग है,
देखिए हिंदुत्व देश की आत्मा है, जो आप पूछना चाहते हैं बताओ, हिंदू देश की आत्मा है, बगैर हिंदुत्व के हिंदुस्तान नहीं हो सकता।
तो हिंदू राष्ट्र बनाया जाना चाहिए।
हिंदू राष्ट्र तो है ही है, बनाने की जरूरत नहीं, हिंदू राष्ट्र ऑलरेडी है, ये हिंदू राष्ट्र है, विश्व गुरु है, विश्वगुरु था, विश्वगुरु रहेगा। ये बिल्कुल मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ।
akhilesh yadav ने एक बयान दिया कि जिन्होंने आपको हराया उत्तर प्रदेश में उनको तो आप हटा ही नहीं पाए।
देखिए, जिन्होंने akhilesh yadav क्या कहते हैं मुझे जानकारी नहीं है। जब उन्होंने टोंटी नहीं छोड़ी, सरकारी टोंटी, धन का दुरुपयोग करके टोंटी उखाड़ ले गया, उनके विषय में क्या कहूंगा। वो गलत गोलगप्पे खा रहे हैं और वो हमारा नेगेटिव वोट चला गया, अलग बात है। गुस्से में कभी कभी ऐसा होता है कि हम लोगों को अकल सिखाने के लिए जनता ने ऐसा किया। आप इस उपचुनाव में हम 10 में 10 सीट जीतेंगे।
बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो ये ठाकुर रघुराज सिंह हैं, योगी सरकार में राज्य मंत्री हैं, जिन्होंने तमाम मुद्दों पे ABP news से बात की।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।